नमस्कार दोस्तों, स्वागत है Daily Study में। इस वीडियो में बिहार पुलिस कांस्टेबल के लिए बिहार स्पेशल मोस्ट इंपोर्टेंट 25 क्वेश्चंस लेकर आया हूं। देखिए, इस वीडियो में क्वेश्चंस आपको देखने में आसान लगेंगे, लेकिन अक्सर आसान क्वेश्चंस में ही स्टूडेंट्स फंस जाते हैं, इसलिए आप लोग इस वीडियो को सीरियस होकर ध्यान से देखें और आप देखिए कि इस 25 में से कितने प्रश्न का सही जवाब कर पाते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं। पहला प्रश्न है, बिहार में अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह का नेतृत्व किसने किया? देखने में आसान है, अगर क्वेश्चन घुमा के पूछेगा आपसे तो आप फंस सकते हैं। और प्रत्येक प्रश्न के लिए हम आपको तीन सेकंड का समय देंगे, ज़्यादा समय चाहिए तो आप वीडियो को रोकिएगा। तो देखिए, बिहार में अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह का नेतृत्व किसने किया? सही तो जवाब है यहाँ पे Kunwar Singh, option number A सही जवाब। ये तो सबको पता है कि बिहार में अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह का नेतृत्व वीर कुंवर सिंह ने किया। लेकिन अगर आपसे यह बात पूछा जाए कि बिहार सरकार ने कुंवर सिंह के सम्मान के लिए किस वर्ष वीर कुंवर सिंह विश्वविद्यालय की स्थापना की? उन्नीस सौ बानवे में। वीर कुंवर सिंह विश्वविद्यालय है कहाँ? आरा में। आरा किस जिला का हेडक्वार्टर है? भोजपुर का। और यहीं पे वीर कुंवर सिंह के सम्मान में उन्नीस सौ बानवे में वीर कुंवर सिंह विश्वविद्यालय की स्थापना की है। और भारत सरकार ने वीर कुंवर सिंह के सम्मान में कब एक डाक टिकट जारी किया था? उन्नीस सौ छियानवे में। और इनके अलावा खान बहादुर खान अठारह सौ सत्तावन की क्रांति में कहाँ का नेतृत्व किया था? बरेली में। कानपुर में अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह का नेतृत्व किसने किया? तात्या टोपे। और कानपुर में नाना साहेब भी किए थे अठारह सौ सत्तावन का विद्रोह के नेतृत्व, तात्या टोपे और नाना साहेब दोनों, ठीक ना। क्वेश्चन नंबर दो, बिहार स्टेट स्पोर्ट्स अथॉरिटी के माध्यम से ब्लॉक से, ब्लॉक मतलब क्या? प्रखंड, प्रखंड से राज्य स्तर तक कौन सी खेल प्रतियोगिता आयोजित की जाती है? बिहार स्टेट स्पोर्ट्स अथॉरिटी के माध्यम से प्रखंड से लेकर स्टेट लेवल तक इनमें से ध्यानचंद हॉकी प्रतियोगिता, विद्यालय खेल प्रतियोगिताएं और सुब्रतो कप, ये सभी जो है बिहार स्टेट स्पोर्ट्स अथॉरिटी के माध्यम से आयोजित की जाती है। ऑप्शन नंबर डी, उपरोक्त सभी। क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट, महिला खेल महोत्सव का आयोजन बिहार में किसके द्वारा किया जाता है? बिहार राज्य खेल प्राधिकरण सही जवाब है, ऑप्शन नंबर बी। और बिहार राज्य खेल प्राधिकरण का हेडक्वार्टर कहाँ है? पटना में है। क्वेश्चन नंबर चार, बिहार का कौन सा नेता मंडल आयोग का अध्यक्ष था?
तो देखिए बिंदेश्वरी प्रसाद मंडल जो है मंडल आयोग के अध्यक्ष थे, ऑप्शन बी। क्वेश्चन नंबर पांच, बिहार के किस नेता को संविधान सभा के अंतरिम राष्ट्रपति बनाया गया था? बात हो रही है संविधान सभा की, राष्ट्रपति आंसर नहीं करना है। राष्ट्रपति तो बने थे डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद, लेकिन क्वेश्चन में क्या कहा गया है कि बिहार के किस नेता को संविधान सभा का अंतरिम राष्ट्रपति बनाया गया था? तो यही है सच्चिदानंद सिन्हा, 9 दिसंबर 1946 को बनाया गया था, ठीक ना, 9 दिसंबर 1946। क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट, बिहार के किस प्रसिद्ध व्यक्ति को अजात शत्रु कहा जाता है? तो देखिए बिहार के किस प्रसिद्ध व्यक्ति को अजात शत्रु कहा जाता है? Doctor Rajendra Prasad, option number B सही जवाब है। और मैंने आपको लुसेंट जीके के प्रैक्टिस में क्या बताया था कि अजात शत्रु जो है अपने पिता की हत्या करके गद्दी पर बैठा था, इसलिए आप लुसेंट जीके भी देखा करें, वहां से क्वेश्चंस आपके एग्जाम में पूछा जाता है ज्यादातर। और लुसेंट जीके का क्वेश्चन जो है हर एग्जाम में पूछा जाता है, इसलिए आप लुसेंट जीके को भी देखना चाहिए आप लोगों को। अगला क्वेश्चन नंबर सेवन, भीम बांध वन्यजीव अभ्यारण्य किस राज्य में है? आसान है लेकिन इसके बारे में थोड़ा पता रखना है। भीम बांध वन्यजीव अभ्यारण्य यानी कि वाइल्ड लाइफ सेंचुरी भीम बांध वाला जो है बिहार में है। बिहार के किस जिला में भीम बांध वाइल्ड लाइफ सेंचुरी है? मुंगेर में है। और देखिए ये आपसे पूछा जा सकता है कि भीम बांध वन्यजीव अभ्यारण्य जो कि बिहार के मुंगेर जिले में है, ये कितने वर्ग किलोमीटर के क्षेत्र में फैला हुआ है? छह सौ बयासी वर्ग किलोमीटर। और मुंगेर को क्या कहा जाता है? योगनगरी, बिहार का योगनगरी। क्वेश्चन नंबर एट, बिहार का पहला शिक्षा मंत्री कौन था? बिहार का फर्स्ट शिक्षा मंत्री सर गणेश दत्त थे, option number C. Question number nine, Rabri Devi पहली बार बिहार की मुख्यमंत्री कब बनी? उन्नीस सौ संतानवे में तो बने थे, लेकिन तारीख है पच्चीस जुलाई, ठीक ना, पच्चीस जुलाई। देखिए आपको यह भी पता होगा कि बिहार का पहला महिला मुख्यमंत्री कौन है? यही राबड़ी देवी। इसलिए आपको इसको याद रखना है कि किस वर्ष ये बनी थी, पच्चीस जुलाई उन्नीस सौ संतानवे को। क्वेश्चन नंबर दस, पटना में इनमें से कौन सा शोध संस्थान नहीं है?
तो देखिए बिहार अनुसंधान संस्थान पटना में है और चावल विकास और अनुसंधान संस्थान जो है ये आपका भोजपुर के आरा में है। और बात करें डॉक्टर ए एन सिन्हा अनुसंधान संस्थान, ये कहाँ है? ये भी पटना में है। तो यहाँ पे आपका चावल विकास और अनुसंधान संस्थान हो जाएगा, ये पटना में ना होकर भोजपुर के आरा में है। क्वेश्चन नंबर ग्यारह, बिहार में doctor Rajendra Prasad memorial research institute कहाँ है? ये है कहाँ आपको बताना है। Doctor Rajendra Prasad memorial research institute Patna में है, लेकिन आपको एक छोटा सा इलाका भी आपको ध्यान रखना है, क्योंकि पटना में तो जानते हैं, आपसे यह भी पूछा जा सकता है कि doctor Rajendra Prasad memorial research institute जो है पटना के किस इलाका में है? आगम कुआं के पास है। क्वेश्चन नंबर बारह, बिहार में पशु चिकित्सा विज्ञान और पशुपालन कॉलेज कहाँ स्थित है? पटना में ही है, option number A. Question number तेरह, जगजीवन राम, जी हाँ जगजीवन राम का जन्म बिहार में कहाँ हुआ था? जगजीवन राम का जन्म बिहार के भोजपुर में हुआ था। भोजपुर में एक छोटा इलाका है चंद्रावा, यहीं पे हुआ था। और आगे बढ़ने से पहले आपको बता दें कि आप लोग जल्दी से जल्दी चैनल को सब्सक्राइब करने के बाद, बेल आइकन को प्रेस करने के बाद इस नोटिफिकेशन ऑल वाला पे क्लिक करके रखना है, ताकि नए अपडेट का नोटिफिकेशन जितने भी बिहार पुलिस कांस्टेबल का क्वेश्चन अपलोड की जाएगी सबसे पहले आपको नोटिफिकेशन मिल जाए। चैनल को सब्सक्राइब करने के बाद इसको जरूर प्रेस कर लीजिएगा ऑल नोटिफिकेशन वाला बेल आइकन को। और बाकी आप समझदार हो, लाइक कर सकते हैं और शेयर भी कर दीजिएगा वीडियो को खत्म करने के बाद। क्वेश्चन नंबर चौदह, बिहार के किस नेता को जेपी कहा जाता है? जेपी के नाम से बिहार में किसे जाना जाता है? लोकनायक जयप्रकाश नारायण। और इन्हीं के नाम पर पटना में इंटरनेशनल एयरपोर्ट है, जयप्रकाश नारायण इंटरनेशनल एयरपोर्ट पटना में है। क्वेश्चन नंबर पंद्रह, जगजीवन राम भारत के उप प्रधानमंत्री कब बने थे? जगजीवन राम जब बिहार के हैं तो आपको यह भी पता होना चाहिए ये उप प्रधानमंत्री बने थे। कब बने थे? 1977 में, option number C. Question number सोलह, जगजीवन राम को किस नाम से जाना जाता है?
जगजीवन राम जी को बाबूजी के नाम से जाना जाता है, यानी कि Jagjivan Ram Babu, option C. Question number 17, doctor Zakir Hussain कब से कब तक बिहार के राज्यपाल रहे? 6 जुलाई उन्नीस सौ सत्तावन से 11 मई उन्नीस सौ बासठ तक डॉक्टर जाकिर हुसैन जो है बिहार के राज्यपाल बने रहे बने रहे। तारीख आपको याद नहीं रख सकते हैं तो कोई बात नहीं, लेकिन आपको उन्नीस सौ सत्तावन से उन्नीस सौ बासठ ध्यान रखना है, वर्ष आपको जरूर ध्यान रखना है। उन्नीस सौ सत्तावन से उन्नीस सौ बासठ तक जो है डॉक्टर जाकिर हुसैन बिहार के गवर्नर रहे हैं। अच्छा, आप ये बता सकते हैं डॉक्टर जाकिर हुसैन जो है किस वाद्य यंत्र के लिए जाना जाता है, कमेंट में बताइएगा। क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट, बिहार में बड़ा भूकंप कब आया जिसमें बिहार का मुंगेर शहर पूरी तरह से ध्वस्त हो गई थी? बिहार में सबसे खतरनाक भूकंप अभी तक में कब आया था जिसमें कि मुंगेर पूरी तरह से नष्ट हो गई थी? 1934, option number C. Question number 19, Ashtanga Ayurvedic college Bihar में कहाँ है? अष्टांग आयुर्वेदिक कॉलेज बिहार के भागलपुर में है, ऑप्शन नंबर बी। भागलपुर को क्या कहा जाता है? सिल्क सिटी कहा जाता है। क्वेश्चन नंबर 20, निम्नलिखित में से किसका जन्म बिहार में नहीं हुआ था? मतलब तीन ऑप्शंस जो है सही है जिनका कि जन्म बिहार में हुआ था, लेकिन एक ऐसा व्यक्ति है जिनका जन्म बिहार में नहीं हुआ है, तो वो है आपका वीपी सिंह। सबसे पहले देख लीजिए जगजीवन राम, ये बिहार से संबंधित है। लोकनायक जन जयप्रकाश नारायण, ये भी बिहार में इनका जन्म हुआ था। आर्यभट्ट जिन्होंने शून्य की खोज की, यानी कि शून्य के बारे में बताया, आर्यभट्ट का भी जन्म बिहार में हुआ। लेकिन बीपी सिंह जो है भारत के 8वें नंबर के प्राइम मिनिस्टर थे, यानी कि प्रधानमंत्री थे, और इनका जन्म जो है 25 जून 1931 को प्रयागराज, जो कि पुराना नाम इलाहाबाद है, उत्तर प्रदेश में हुआ था, तो इसलिए ऑप्शन डी। क्वेश्चन नंबर 21, उन्नीस सौ उन्नीस सौ उनतीस में बिहार में किसान सभा की स्थापना किसने की? यहां पे छूटा है ना, बिहार में होगा। उन्नीस सौ उनतीस में बिहार में किसान सभा की स्थापना स्वामी सहजानंद सरस्वती जी ने किए हैं, ऑप्शन सी। एक प्रश्न आपसे यह पूछा जाएगा कि बिहार में किसान सभा की स्थापना कब हुई? उन्नीस सौ उनतीस में, ठीक ना, किसके द्वारा? स्वामी सहजानंद सरस्वती। क्वेश्चन नंबर 22, बिहार सरकार हर साल 23 अप्रैल को विजय दिवस किसके रूप में महान शहीद को श्रद्धांजलि अर्पित करने के लिए मनाती है? यानी कि बिहार में जो है विजय दिवस 23 अप्रैल को मनाई जाती है। किस महान शहीद को श्रद्धांजलि अर्पित करने के लिए मनाई जाती है? Veer Kunwar Singh, option number A. और इसको आप जरूर ध्यान रखिएगा, 23 अप्रैल को बिहार में विजय दिवस मनाया जाता है और किनके श्रद्धांजलि देने के अर्पित करने के लिए? वीर कुंवर सिंह। नेक्स्ट, किस महान स्वतंत्रता सेनानी की याद में आरा जिले में सोन नदी पर कोइलवार पुल का नाम बदलकर बारी पुल रखा गया है? बात हो रही है भोजपुर के आरा की। आरा में सोन, सोन नदी पर जो है कोइलवार पुल है, इनका नाम बदलकर बारी पुल किया गया है। किनके नाम पर रखा गया है बारी पुल? यह है आपका अब्दुल बारी। अब्दुल बारी जो कि बिहार के एक स्वतंत्रता सेनानी है। क्वेश्चन नंबर 24, डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद का जन्म कहाँ हुआ था? डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद जो कि भारत के प्रथम राष्ट्रपति थे, इनका जन्म सिवान में हुआ था। सिवान में एक गांव है जीरादेई। कई बार पूछा गया है बिहार के एग्जाम के अलावा ये जीरादेई का ऑप्शन कई केंद्र सरकार के एग्जाम में भी पूछा गया है, तो आपको अच्छे तरीके से रूबरू रहना है इस प्रश्न के बारे में। क्वेश्चन नंबर 25, लोकनायक जयप्रकाश नारायण का जन्म कहाँ हुआ था बिहार में? लोकनायक जयप्रकाश नारायण का जन्म बिहार के सारण जिले के छपरा में हुआ था। ऑप्शन नंबर डी सही जवाब है। और इन्हीं के नाम पर लोकनायक जयप्रकाश नारायण यूनिवर्सिटी यानी कि विश्वविद्यालय है, कहाँ है? छपरा में ही है। 25 क्वेश्चन आपका कंप्लीट हो चुका है। एक प्रश्न आपके लिए है, बक्सर का युद्ध कब लड़ा गया था? इस प्रश्न का सही जवाब आपको नीचे कमेंट बॉक्स में बताना है। और आप लूसेंट जीके या फिर और सारे वीडियो देख सकते हैं, आपके स्क्रीन पर आ चुका है। अगर आप चाहते हैं कि इस वीडियो का PDF डाउनलोड करना तो आप PDF डाउनलोड कर सकते हैं। लिंक नीचे टेलीग्राम Daily Study का ऑफिशियल लिंक दिया गया है, उस पर आप क्लिक करके देख सकते हैं। मिलते हैं अगले वीडियो में। जय हिंद, जय भारत, जय बिहार।